दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Kolkata Knight Rider versus Punjab Kings के बीच IPL का जो अगला मुकाबला खेला जाएगा इसके बारे में। और दोस्तों, दोनों टीम्स के स्टैट्स के ऊपर पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे और जानेंगे यहाँ से कौन से प्लेयर बेस्ट ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग और खास करके ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों, एक तरफ है कोलकाता जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, लगातार सारे मैचेस जीत रही है, और दूसरी तरफ है पंजाब जो कि लगातार चार मुकाबले हार चुकी है और बहुत ही बुरे फॉर्म में है। तो सबसे पहले हम लोग पूरी डिटेल एनालिसिस करेंगे दोस्तों, उसके बाद स्मॉल लीग ग्रैंड लीग के टीम कॉम्बिनेशन भी जानेंगे। तो बात कर लेते हैं पहले एनालिसिस के ऊपर। गौर कीजिएगा दोस्तों, बयालीसवां मुकाबला है IPL का जो कि 26 अप्रैल को शाम में साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। और ग्राउंड की बात करें तो एक बार फिर से ईडन गार्डन कोलकाता में ही ये मुकाबला खेला जाएगा जो कि केकेआर का होम ग्राउंड है और इस ग्राउंड पर पिछला मुकाबला केकेआर जीत कर आ रही है। तो डायरेक्ट बात कर लेते हैं इस ग्राउंड की पिच रिपोर्ट के ऊपर। तो अभी तक इस ग्राउंड पर टी ट्वेंटी के नब्बे मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से पहले बैटिंग करने वाली टीम अड़तीस मुकाबले जीती है और चेस करने वाली टीम तिरपन मुकाबले। एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर एक सौ पैंसठ सत्तर के ऊपर ही आपको स्कोर देखने को मिलेगा। हाईएस्ट स्कोर चेन्नई ने 235 रन बनाया है और लोएस्ट स्कोर यहाँ पर आरसीबी उनचास रन पर ऑल आउट हो गई थी। स्कोरिंग पैटर्न देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पर 27 बार डेढ़ सौ के नीचे स्कोर बना है, 150 और 170 के बीच में 19 बार, 170 और 190 के बीच में 27 बार और 17 बार 190 के ऊपर स्कोर गया है। तो दोस्तों पिछला मुकाबला इस ग्राउंड पर बहुत ही ज़्यादा हाई स्कोरिंग मैच हुआ था जो कि दोस्तों कोलकाता लास्ट में एक रन से जीत गई थी। और रिसेंट के जो चार मुकाबले हुए हैं इस ग्राउंड पर इस सीजन, उसमें से तीन मुकाबला कोलकाता जीती है और एक मुकाबला राजस्थान। तो कोलकाता का अपने होम ग्राउंड पर परफॉर्मेंस तो बहुत ही अच्छा है ही, साथ में दोस्तों चार मुकाबले जो मिलाकर फास्ट बॉलर को मिली है अभी तक छत्तीस विकेट और स्पिनर्स को मिली है दोस्तों चौदह विकेट। तो यहाँ पर फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलती है तो आपको फास्ट बॉलर पर ज़्यादा फोकस करना है। फर्स्ट इनिंग में फास्ट बॉलर ने लिया अभी तक बीस विकेट और स्पिनर्स ने पाँच विकेट, और सेकेंड इनिंग में सोलह विकेट फास्ट बॉलर और स्पिनर्स ने नौ विकेट। तो दोस्तों फर्स्ट इनिंग में बिल्कुल भी स्पिनर्स को मदद नहीं मिलती है और सेकेंड इनिंग में फास्ट बॉलर के साथ साथ स्पिनर्स को भी इस ग्राउंड पर मदद मिलती है। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के ऊपर। दोस्तों दोनों टीम्स के बीच अभी तक IPL के इतिहास में बत्तीस मुकाबले हुए हैं, जिसमें से केकेआर की बात करें तो इक्कीस बार बाजी मारी है और पंजाब किंग्स ग्यारह बार। तो लगभग दुगना मुकाबला कोलकाता जीती है, तो इस मुकाबले में भी कोलकाता का पगड़ा भारी रहेगा। और इस साल अभी तक एक भी मुकाबला नहीं हुआ है। पिछले साल दो मुकाबला हुआ था, एक मुकाबला पाँच विकेट से कोलकाता जीती थी और एक मुकाबला पंजाब सात रन से। और इस सीजन की बात करें तो अभी तक कोलकाता सात में से पाँच मुकाबला जीती है, पॉइंट्स टेबल पर दूसरे नंबर पर है। और वहीं पंजाब दोस्तों आखिरी नंबर पर है, पॉइंट्स टेबल पर आठ में से मात्र दो मुकाबला ही जीतने पाई है और ये दोस्तों बहुत नीचे है पॉइंट्स टेबल में। अब इसके बाद डायरेक्ट बात कर लेते हैं क्या रहेगी कोलकाता नाइट राइडर की इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आप सभी को फिलिप सॉल्ट के बाद सुनील नारायण ओपनिंग करते हुए दिखेंगे, फिर ए रघुवंशी, फिर श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर, रसल, फिर रिंकू सिंह, रमनदीप सिंह, मिचेल स्टार्क, हर्षित राणा, वरुण चक्रवर्ती और सुयश शर्मा इस मुकाबले में भी खेलेंगे। और स्टार्टिंग में हर्षित राणा और मिचेल स्टार्क बॉलिंग कराएंगे और आखिरी ओवर में एंड्रे रसल और मिचेल स्टार्क। अब इसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों इन सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले ओपनर्स की नज़र डालें तो पिछले मुकाबले में दोस्तों सुनील नारायण बैटिंग से पूरी तरीके से फ्लॉप हो गए थे, मात्र दस रन ही बनाने पाए थे।
लेकिन रिसेंट में 109 रन, 27 रन, पचासी रन, सैंतालीस रन की पारी खेल चुके हैं और बॉलिंग से हर मुकाबले में दो से तीन विकेट ले रहे हैं। तो सुनील नारायण को तो आपको लेकर चलना ही है। साथ में फिलिप सॉल्ट भी फॉर्म में आ चुके हैं, पिछले मुकाबले में अड़तालीस रन की पारी खेले थे इसी ग्राउंड पर और रिसेंट में 89 रन और चौवन रन की शानदार पारी खेल चुके हैं। तो दोनों ओपनर्स को आपको अपनी टीम में रखना है। अब इसके बाद फर्स्ट डाउन जो बैटिंग करने आएंगे ए रघुवंशी की बात करें तो पिछले तीन मुकाबले में दो मुकाबले में फ्लॉप हुए हैं और पिछले मुकाबले में मात्र तीन रन ही बनाने पाए हैं। तो ए रघुवंशी को आप लोग ड्रॉप करके इनकी जगह पर श्रेयस अय्यर को ले सकते हैं, जो कि रिसेंट में अड़तीस रन, चौवन रन, उनचालीस रन not out और पिछले मुकाबले में सोलह रन की पारी खेले हैं। तो ए रघुवंशी और श्रेयस अय्यर दोनों में से आपको एक को ही लेकर चलना है। और वहीं लो ऑर्डर से बात करें तो एंड्रू रसल बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, बैटिंग से भी और बॉलिंग से भी। पिछले मुकाबले में तो तीन विकेट भी लिए थे और सत्ताईस रन not out बनाए थे, तो आप लोगों के लिए इस मुकाबले के लिए भी बेहतरीन रहेंगे। लो ऑर्डर से बात करें तो वेंकटेश अय्यर पिछले मुकाबले में पचास रन की पारी खेले, तो दोस्तों इस मुकाबले के लिए भी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, तो आप लोग इनको ले सकते हैं जब कोलकाता की टीम टॉस हार जाए तो। बाकी रिंकू सिंह भी पिछले मुकाबले में चौबीस रन की पारी खेले और रमनदीप सिंह भी चौबीस रन not out, तो इन दोनों का दोस्तों बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, तो रिंकू सिंह को तो आप लोग थोड़ा बहुत प्रेफर कर सकते हैं, लेकिन रमनदीप सिंह केवल और केवल मेगा ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अब इसके बाद बॉलर्स की बात करें तो पिछले मुकाबले में कोलकाता के बॉलर्स भी अच्छा परफॉर्मेंस किए थे, खास करके सुनील नारायण को तीन विकेट मिली थी और सुनील नारायण को दो विकेट और एंड्रू रसल को तीन विकेट और बाकी दोस्तों हर्षित राणा का भी दो विकेट मिली थी। मिचेल स्टार्क थोड़े महंगे साबित हुए थे, लेकिन इनको भी इस मुकाबले में एक विकेट मिली थी। तो सभी लोग दोस्तों मिचेल स्टार्क को नहीं ले रहे हैं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस मुकाबले में मिचेल स्टार्क का विकेट लेने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई है, क्योंकि इनकी खासियत है कि स्टार्टिंग में बॉलिंग कराना पावर प्ले में, और जैसा कि आपको पता है कि पंजाब के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन अच्छे फॉर्म में नहीं है, तो मिचेल स्टार्क इस मुकाबले के लिए इंपॉर्टेंट तो रहेंगे ही। बाकी दोस्तों हर्षित राणा को तो आप लोग लेकर चलेंगे ही, और ऑलराउंडर सेक्शन से सुनील नारायण और एंड्रू रसल। बाकी दोस्तों ग्रैंड लीग के हिसाब से देखा जाए तो वरुण चक्रवर्ती इंपॉर्टेंट रहेंगे, जो कि पिछले मुकाबले में एक विकेट मिला। सुयश शर्मा केवल मेगा ग्रैंड लीग के लिए और वैभव अरोरा का खेलने का चांस है, जो कि इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर खेल सकते हैं। अब इसके बाद बात कर लेते हैं डायरेक्ट पंजाब किंग्स की क्या रहेगी इस मुकाबले में प्लेइंग इलेवन। तो इधर से आप सभी को शिखर धवन को लेकर अभी कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं आ रही है, तो सैम करन और प्रभ प्रभ सिमरन सिंह ओपनिंग करेंगे, फिर Rilee Rossouw, Liam Livingstone, Jitesh Sharma, Shashank Singh, Ashutosh Sharma, उसके बाद हरप्रीत बरा, हर्षल पटेल, कगिसो रबाडा, अर्शदीप सिंह और हरप्रीत सिंह आपको इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर। स्टार्टिंग में अर्शदीप सिंह और कगिसो रबाडा बॉलिंग कराएंगे और आखिरी ओवर में हर्षल पटेल और अर्शदीप सिंह। अब बात कर लेते हैं पंजाब के सारे प्लेयर्स के रिसेंट परफॉर्मेंस के ऊपर। तो सबसे पहले बैट्समैन पर नजर डालें तो पिछला दो तीन मुकाबले से पूरी पंजाब की बैटिंग लाइन फ्लॉप है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं। टॉप ऑर्डर से दोस्तों सैम करन पिछले दो मुकाबले से ओपनिंग कर रहे हैं, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं किए हैं। पर अब सिमरन सिंह पिछले मुकाबले में तो थोड़े बहुत फॉर्म में दिखे थे, पैंतीस रन बनाए हैं, लेकिन रिसेंट में चार दस रन और जीरो रन पर आउट हो चुके हैं। तो दोनों ओपनर्स का परफॉर्मेंस बहुत ही बुरा है, लेकिन सैम करन बॉलिंग से अच्छा फॉर्म में है, तो आप लोग को सैम करन को तो लेकर चलना ही है। बाकी प्रभ सिमरन सिंह भी पिछले मुकाबले में फॉर्म में दिखे थे, तो इनको इन इनके ऊपर भी आप लोग फोकस कर सकते हैं, क्योंकि विकेट कीपिंग से भी पॉइंट दे रहे हैं।
और वहीं रिले रोसो की बात करें तो दो मुकाबले खेले हैं, दोनों का दोनों मुकाबले में फ्लॉप हो गए हैं। लैम लिविंगस्टोन भी दोनों मुकाबले में रिसेंट में फ्लॉप हो चुके हैं। तो इन दोनों की बात करें तो दोस्तों लैम लिविंगस्टोन पर आप, आप लोग फोकस कर सकते हैं क्योंकि ये बॉलिंग से करा रहे हैं और बॉलिंग तो अच्छी कर ही रहे हैं। तो Liam Livingstone as allrounder आप लोग ले सकते हैं, सैम करन को एज ऑलराउंडर। बाकी दोस्तों प्रभ सिमरन सिंह और रिले रोसो दोनों में से आपको एक को लेकर चलना है। बाकी जितेश शर्मा की बात करें तो ठीक ठाक फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में तेरह रन की पारी खेले हैं और रिसेंट में कुछ खास किए नहीं है। हरप्रीत सिंह दोस्तों इंपैक्ट प्लेयर के तौर पर अच्छा खासा पारी खेल रहे हैं, पिछले मुकाबले में चौदह रन और उससे पहले इकतालीस रन, तो मेगा ग्रैंड लीग के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। और शशांक सिंह और आशुतोष शर्मा का जो कि बैटिंग ऑर्डर बहुत ज़्यादा नीचे है, पिछले मुकाबले में दोनों दोस्तों प्लेयर्स फ्लॉप हुए हैं। तो दोस्तों इन पर भी आप लोग केवल ग्रैंड लीग में ही फोकस कीजिएगा क्योंकि ये लोग दोस्तों शुरू में तो अच्छे फॉर्म में दिख रहे थे लेकिन पिछले मुकाबले में फॉर्म में नहीं दिखे थे। तो दोस्तों आपको टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स पर ही कुछ ज़्यादा फोकस करना है। सैम करन हो गए, लिविंगस्टन हो गए और दोस्तों रिले रोसो। और बाकी दोस्तों आपको ज़्यादातर प्लेयर्स कोलकाता की तरफ से लेकर चलने हैं। और वहीं बॉलिंग सेक्शन से बात करें तो हर्षल पटेल लगातार पिछले दो मुकाबले से तीन तीन विकेट लेते आ रहे हैं, तो हर्षल पटेल आप लोग के लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे, सैम करन सेफ ऑप्शन रहेंगे। तो हर्षल पटेल सैम करन को तो आपको लेकर चलना है। बाकी अर्शदीप सिंह का दोस्तों इस मुकाबले में विकेट कम चांस है कि मिलेगा। Liam Livingstone as allrounder आप लोग ले सकते हैं, पिछले मुकाबले में दो विकेट मिला। कगिसो रबाडा इस मुकाबले के लिए सेफ ऑप्शन रहेंगे, बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, भले पिछले मुकाबले में विकेट ना मिली हो। और हरप्रीत बरा केवल ग्रैंड लीग के लिए। तो दोस्तों ये हो गई हमारी पूरी डिटेल एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं की प्लेयर्स के ऊपर। तो दोस्तों कोलकाता की तरफ से इस मुकाबले में Sunil Narine, Philip Salt, Shreyas Iyer, Russell और मिचेल स्टार्क रहेंगे की प्लेयर। और वहीं पंजाब की तरफ से सैम करन, रिले रोसो, लिविंगस्टोन और हर्षल पटेल और अर्शदीप सिंह। तो ये तो होगी दोस्तों यहाँ पर हमारी की प्लेयर्स और पूरी डिटेल एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं बेहतरीन टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं टीम कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो उससे पहले मैं आप सभी को ये बोल दूं कि जो लोग भी हमारे चैनल पर पहले बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मैं आप लोग से ज़्यादा कुछ नहीं मांगता, बस दोस्तों वीडियो को लाइक कर दिए, मेरे लिए इतना ही काफ़ी है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग स्मॉल लीग की टीम देखेंगे दोस्तों, उसके बाद फिर ग्रैंड लीग की भी। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से बात करें तो आपके पास तीन ऑप्शन है, फिलिप सॉल्ट, प्रभसिमरन सिंह और जितेश शर्मा। तो जितेश शर्मा का बैटिंग ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा नीचे है, तो दोस्तों फिलिप सॉल्ट और प्रभसिमरन सिंह ओपनिंग करते हैं। तो पिछले मुकाबले में दोस्तों प्रभसिमरन सिंह का बल्ले से थोड़ा सा रन निकला था और अच्छा खासा पॉइंट्स दिए थे, तो अच्छे फॉर्म में दिखे थे पिछले मुकाबले में। तो उसके आधार पर यहाँ पर हम लोग प्रभसिमरन सिंह को भी लेकर चलेंगे। और फिलिप सॉल्ट को तो लेना ही है, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है, खास करके इस ग्राउंड पर। और इस ग्राउंड पर दोस्तों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन को आपको ज़्यादातर लेकर चलना है क्योंकि ग्राउंड ज़्यादा बड़ा नहीं है, तो हाई स्कोरिंग मैच यहाँ पर आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन से थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा होगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर बैट्समैन अच्छे फॉर्म में नहीं है, खास करके टॉप ऑर्डर के। तो सबसे पहले मैंने श्रेयस अय्यर को लिया है, जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में, और मैंने आपको एनालिसिस के टाइम ही बताया था, या तो आप लोग श्रेयस अय्यर को लीजिए या तो दोस्तों ए रघुवंशी को। और अगर कोलकाता की टीम टॉस जीत जाती है तो आप लोग दोनों को भी ले सकते हैं, क्योंकि दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं। तो फिलहाल यहाँ पर मैं ए रघुवंशी को नहीं ले रहा हूँ, यहाँ पर मैं दोस्तों शशांक सिंह को लेकर चलूँगा, जो कि मिडल ऑर्डर के बैट्समैन है पंजाब की तरफ से। और आप लोग शशांक सिंह की जगह पर ले सकते हैं रिले रोसो को, अगर पंजाब की टीम टॉस जीतती है तो। ये दोस्तों मैंने केवल दो ही बैट्समैन को लिया है, क्योंकि बाकी सारे बैट्समैन यहाँ पर उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है। ए रघुवंशी भी फ्लॉप हो गए थे, अभी आशुतोष शर्मा तो अच्छे फॉर्म में है लेकिन बैटिंग ऑर्डर बहुत ही ज़्यादा नीचे है। रिंकू सिंह का भी बैटिंग ऑर्डर नीचे है तो इनको भी मैं फिलहाल इग्नोर करूंगा। और यहाँ पर वेंकटेश अय्यर भी दोस्तों बैटिंग पोजीशन बहुत ही ज़्यादा नीचे है। अब ऑलराउंडर्स की, की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर आपको चार बेहतरीन ऑलराउंडर्स दिखेंगे जिनका बैटिंग पोजीशन भी दोस्तों टॉप ऑर्डर में है, केवल रसल को छोड़कर, और चारों ऑलराउंडर्स तीन से चार ओवर बॉलिंग भी कराएंगे। तो इसीलिए दोस्तों मैं चार ऑलराउंडर्स पर फोकस करूंगा, खास करके सुनील नारायण और रसल जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। पिछले मुकाबले में सुनील नारायण को दो विकेट मिली और रसल को तीन विकेट, तो और बैटिंग और बॉलिंग से भी शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। और सैम करन तो ओपनिंग करेंगे ही, कप्तान ही पारी खेल रहे हैं, लेकिन फिर भी टीम इनकी हार रही है। और लैम लिविंगस्टन को यहाँ पर हम लोग लेकर चलेंगे जो कि बैटिंग से तो नहीं लेकिन बॉलिंग से अच्छे फॉर्म में दिखे हैं। तो ये दोस्तों हो गए हमारे यहाँ पर चारों ऑलराउंडर्स। अब इसके बाद बॉलिंग की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग तीन बॉलर को लेकर चलेंगे। और सबसे पहले मैंने यहाँ पर मिचेल स्टार्क को लिया है, क्योंकि मिचेल स्टार्क का इस मुकाबले में चांसेस बहुत ही ज़्यादा हाई है कि इनको दो से तीन विकेट मिल सकती है पावर प्ले में ही, क्योंकि पंजाब के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन उतने अच्छे फॉर्म में नहीं हैं। और तो यहाँ पर मैंने मिचेल स्टार्क को लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मैं ले रहा हूँ हर्षल पटेल को और यहाँ पर दोस्तों हर्षित राणा को। मैंने रबाडा को नहीं लिया क्योंकि पंजाब के बॉलर्स तो दोस्तों ठीक ठाक फॉर्म में है, लेकिन दोस्तों कोलकाता के टॉप ऑर्डर के बैट्समैन अच्छे फॉर्म में है। तो यहाँ पर जो मेरी टीम रहेगी, छः प्लेयर मैंने लिया है दोस्तों कोलकाता की तरफ से और पाँच प्लेयर पंजाब की तरफ से, और टॉस के हिसाब से एक दो बदलाव हो सकते हैं। तो ये रहेगी दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन। और यहाँ पर मैं अर्शदीप सिंह और रबाडा किसी को नहीं लूँगा और डायरेक्ट मैंने हर्षित राणा को लिया है जो कि कंटिन्यूस विकेट ले रहे हैं। तो ये रहेगी दोस्तों टीम कॉम्बिनेशन। तीन मैंने बॉलर रखा है, चार ऑलराउंडर, दो बैट्समैन और दो विकेट कीपर। और एक दो मैंने प्लेयर्स यहाँ पर ऐसे भी लिए हैं दोस्तों जिनको बहुत ही कम लोग लिए हैं, ताकि वो अगर अच्छा परफॉर्मेंस करें तो आपकी टीम वन साइडेड विनिंग करे। और जो हमारे कप्तान रहेंगे वो दोस्तों स्मॉल लीग की टीम के हिसाब से सुनील नारायण बेहतरीन रहेंगे और वाइस कप्तान दोस्तों सैम करन जो कि टॉप ऑर्डर में आएंगे, दोनों बैटिंग करने और चार चार ओवर बॉलिंग भी कराएंगे, जो कि दोस्तों बैटिंग और बॉलिंग से पॉइंट देंगे। और फाइनल टीम के लिए आप सभी लोग टेलीग्राम पर जुड़ जाएगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस टीम की प्रीव्यू, फिर उसके बाद ग्रैंड लीग की टीम के ऊपर। तो दोस्तों ये रहने वाली है हमारे यहाँ पर टीम की प्रीव्यू, जो कि हमारे कप्तान रहेंगे सुनील नारायण, वाइस कप्तान दोस्तों सैम करन, चार ऑलराउंडर्स को मैंने लिया है, लैम लिविंगस्टन रसल को भी। बैटिंग से शशांक सिंह, श्रेयस अय्यर को मैंने लिया है और यहाँ पर फिलिप सॉल्ट और प्रभ सिमरन सिंह को, और प्रभ सिमरन सिंह की जगह पर यहाँ पर आप लोग ए रघुवंशी को ले सकते हैं, नहीं तो दोस्तों रबाडा और अर्शदीप सिंह किसी को ले सकते हैं। बॉलिंग में मिचेल स्टार्क, हर्षल पटेल और हर्षित राणा को लिया है। अब इसके बाद दूसरी टीम की बात करें जो कि हमारी ग्रैंड लीग की टीम है, और जैसा कि मैं आपको बता दूं कि स्पेशल ग्रैंड लीग की वीडियो तो आप सभी को मिलेगी ही। तो यहाँ पर मैंने कैप्टन किया है दोस्तों सैम करन को, चार ऑलराउंडर को मैंने लिया और वाइस कैप्टन मैं फिलिप सॉल्ट को किया हूँ, क्योंकि आप सभी लोगों ने पिछला मुकाबला देखा होगा तो सुनील नारायण की कमजोरी आप सभी को भी पता चल गई होगी कि अगर इनको यॉर्कर फेंकते हैं, अगर, अगर दोस्तों ये यॉर्कर बॉल अच्छे से नहीं खेलने पाते हैं तो हो सके पंजाब इनकी जल्दी विकेट ले ले। बाकी दोस्तों मैंने प्रभ सिमरन सिंह को तो लिया है, साथ में रिले रूसो को और ए रघुवंशी को भी ले रहा हूं, और बॉलिंग में हर्षल पटेल और यहां पर दोस्तों ले रहा हूं हर्षित राणा को। तो ये दोस्तों रहेगी मेरी यहाँ पर बैटिंग फ्रेंडली दोस्तों टीम रहेगी, जो हमारे कप्तान सैम करन और वाइस कप्तान फिलिप सॉल्ट। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।